दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको 10,000 के नीचे सबसे अच्छा स्मार्टफून बताने वाला हूँ जिसमें आपको बड़ा बैटरी मिल जाएगा, फास्ट चार्जर मिल जाएगा, बड़ा डिस्पले मिल जाएगा आपको इस मुबाइल में मस्त आपको अच्छा-च्छा डिजाइन देखने को मिल जाएगा और कैमरा भी बहुत अच्छा देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो वीडियो सुरू करते हैं sensor 8MP का front camera आपको देखने को मिल जागा water drop notch के साथ back panel में आपको fingerprint sensor देखने को मिल जागा reverse charger का भी option है दोस्तो इसका price है 8999 यानि कि 1000 कम दोस्तो पहले number पर आता है macromax के तरफ से macromax in one दोस्तो macromax in one में आपको stroke android मिल जाता है यानि कि इसमें आपको कोई भी add देखने को नहीं मिलेगा इसमें आपको 6.67 इंच का fhd plus display देखने को मिल जाता है mediatek hilo g80 का परसेसर आपको इसमें मिल जाता है जो के realme 30A से थोड़ा downgrade है दोस्तो इसमें आपको 5000 AMH का बैटरी देखने को मिल जाता है ठारवाट का फार्ष चार्जर देखने को मिल जाता है दोस्तो पीछे के साइड ट्रपल कैमरा है 48 MP का मेंट संसर है 2 MP का मेक्रो और 8 MP का सलफी कैमरा है पांच होल के साथ और फोर एक्स आप इसमें जूम कर सकते हैं दोस्तो इस मुबाइल में वह गेमिंग वगरा मैं कोई भी दिक्कत इसमें देखने को मिल जाता है पीछे के साइड फिंगर्पिंट संसर देखने को मिल जाता है तो अगर आप इंडिया का स्मार्टफोन खरीदना चाहते तो इसे खरीदे आन वरना आप रियल मीना जो 30 को उसमें ज्यादा फिचर्स दिया गया है और दोस्तो कुछ डिटेल्स आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे और दोस्तो इसमें आपको गेमिंग वारे का अगरा में भी कोई दिकत नहीं होगा दोस्तो लिंक के पेने ड्रिप के रिशन में दिया है दोनों स्मार्टफोनों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्ली सस्क्राइब कर दीजिएगा